जिंदगी में आत्महत्या मत करना, परिस्थितियां चाहे जितनी विषम क्यों ना आए, नहीं तो अगले पच्चीस तीस हजार साल तक जानवर बनकर भेजे जाओगे नीचे, क्योंकि तुम as a human being fail कर गए। मनुष्य बनाया ही तुम्हें इसलिए गया कि जाओ खेलो, जाओ खेलो। तो पंद्रह साल तक तो मस्ती भरा जीवन रहेगा, गिर जाओगे तो लोग उठाएंगे भी, ये भी कहेंगे कि अबे चींटी मर गया, चींटी मर गया, देखो बेटा कितना चींटी मर गया। तो छोटे छोटे बच्चे गिरते हैं, लेकिन जब इक्कीस साल की उम्र में गिरोगे ना तो लोग हंसेंगे और सारे अगल बगल के लोग हंसेंगे। सबसे ज्यादा यही है खेल। वो जिनको तुम रिश्तेदार कहते हो वो कूद कूद के हंसेगा, जिनको तुम दोस्त कहते हो वो हंसेगा, जिनको तुम पड़ोसी कहते हो, ये सब हंसेंगे। और बस तुमको पता रहेगा कि ये हंस रहे हैं। हर आदमी एक अनजाने दबाव में है, पता है क्यों? इन तीन चीजों की वजह से, रिश्तेदार, दोस्त और पड़ोसी। अभी एक दंपति बैठे थे तो मैंने कहा, बोले सर परेशानी खत्म नहीं हो रही है। अरे मैंने कहा होगी ही नहीं, हर दिन चुनौती आएगी, बस उसका रूप बदला हुआ होगा हर दिन। ये physics, chemistry, bio, geography, science, ये सब कोई काम ना आएगा। सिर्फ एक चीज काम आएगी, तुम्हारी हिम्मत, तुम्हारी शक्ति, तुम्हारा साहस। उसको पढ़ाया ही नहीं जाता और बीस साल में कहीं युद्ध में झोंक देते हैं, जाओ लड़ो। जब साहस तुमने पढ़ाया ही नहीं, उत्साह तुमने पढ़ाया ही नहीं, समझ तुमने बताया ही नहीं, कैसे लड़ेगा बंदा? तभी तो कल मैंने तुम्हें एग्जाम्पल दिया कि कोटा में आत्महत्या क्यों हो रही है। बच्चे हैं छोटे, चौदह साल पंद्रह साल के बच्चे हैं, वो लड़ रहे हैं। पंद्रह साल में अपरिपक्व मन है, कच्चा मन, भावुक मन। वो कच्चा और भावुक मन जब दुखी होता है अपने बाप को देखकर, अपने माँ को देखकर, तो सोचता है यार हम ही परेशानी है, हम ही खत्म कर लें। ये परसेंटेज सिस्टम मारे डाल रहा है इस देश को। जब तक सरकार इस बात को नहीं समझेगी तब तक कोटा में आत्महत्या रुकेगी नहीं, तो खत्म करना चाहिए। मन के कई फीचर मैं तुमसे चर्चा करता हूँ। एक फीचर तुम समझ लो, एक उसका एक बड़ा प्यारा फीचर, आदत। तो मैं ये कहता हूं कि अगर रील देखने की आदत पड़ सकती है तो पढ़ने की क्यों नहीं पड़ सकती? आदत ही डलवानी है, लेकिन एक आदत को तोड़ने के लिए बड़ी शक्ति चाहिए होती है। हिम्मत की खास बात जानते हो, छोटी छोटी कांड करो, पढ़ना शुरू हो जाती है। सबसे खतरनाक बात हिम्मत की यही है। यहाँ से सत्तर किलोमीटर साइकिल चलाओ, हिम्मत बढ़ गई, फिर सौ और बढ़ गई, अबे सौ चला लिए, फिर डेढ़ सौ, फिर दो सौ, पांच सौ। तुम पहला वाला स्टेप तो लो, तुम पहला स्टेप लेने को तैयार ही नहीं हो, डरे हो। तुमको लोगों ने बता दिया कि अरे नहीं होता है, यहाँ जर्क पेन हो जाता है, ऐसा हो जाता है, हार्ट अटैक भी हो जाता है कभी कभी। इससे सुबह हमसे कह रहे थे, ये लोग कह रहे थे, लोग कौन होते हैं? धन बांटने से घटता है, लेकिन ज्ञान बांटने से बढ़ता है। बड़ी अजीब सी बात है। इसलिए मैं तुम लोगों से कहता हूँ, एक दो अटेम्प्ट दिया नहीं हुआ मान लो, तो चार पांच लोग मिलकर एक बढ़िया सी कोचिंग खोल लो, संस्था, नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ के लड़कों को पढ़ाओ और मिनिमम फीस से शुरू करो। और पहले साल अगर तुम्हारे कोचिंग से नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ के लड़के टॉप कर गए चार पांच, तो फिर उसके बाद भीड़ लग जाएगी। फिर जब तुम सिलेक्शन लेके बाहर चले आना तो दूसरी जनरेशन को हैंड ओवर कर देना, वो किसी और जनरेशन को हैंड ओवर कर देगी, संस्था चलती रहेगी। टीचर ही तो लाने हैं, सिर्फ दो अटेम्प्ट। तुम किसी भी जाति से हो, तुम सोचो मेरा पास दो अटेम्प्ट है, तुम मत सोचो कि मेरे पास बहुत अटेम्प्ट है, बर्बाद हो जाओगे। तीस साल के बाद जल्दी परीक्षा नहीं दे पाता आदमी, इतना सामाजिक दबाव बढ़ जाता है। तो वो तो अपने मन से ख्याल ही निकाल दो कि मेरे पास बहुत अटेम्प्ट है। जैसे जैसे समय बीतेगा सामाजिक दबाव बढ़ता चला जाएगा, सारे अटेम्प्ट बेकार हो जाएंगे, उसकी कोई कीमत नहीं रहेगी। ये बहुत बड़ी राजनीति है अटेम्प्ट वाली। लॉ ऑफ मनी का अलग शास्त्र है, ये अलग एक विषय है इकोनॉमी।
जैसे बहुत सारे लोग लोन ले लेते हैं बिना मतलब, जिंदगी में कभी लग्जरी के लिए लोन मत लेना, ये गलती कभी मत करना। पूरे जीवन साइकिल पे चलना, पर कार लोन मत लेना अगर तुम्हें जरूरत नहीं है तो। कभी लग्जरी में पैसा मत खर्चा करना अगर तुम्हारे पास सरप्लस नहीं है तो। कोशिश करना कि तुम्हारे पास हमेशा कुछ पैसा बैलेंस में पड़ा रहे। जैसे स्टूडेंट को आईफोन रखने की कोई जरूरत नहीं, रख ले तो कोई अपराध नहीं है, जरूरत नहीं है। जिंदगी में जरूरत का सिद्धांत याद रखो कि मुझे जरूरत क्या है। और जिनका जीवन जरूरतों पे चलता है वो कभी परेशान नहीं होते। सन्यासी के जीवन की सबसे बड़ी बात होती है, इसलिए एक नियम है अपरिग्रह, जिंदगी को जरूरत के सिद्धांत पे चलाना, दिखाने के लिए मत जियो, नहीं तमाशा बन जाओगे, जान लेना कि जितने लोग तमाशा बने हुए हैं आज, ये सब दिखाने के लिए जी रहे हैं, कमी किसी चीज की नहीं है। जरूरत के सिद्धांत पर जीवन को जियो, चाहे जितना पैसा आ जाए। अब पैसा का एक नियम है, वो सबके पास नहीं हो सकता, क्योंकि अगर पैसा सबके पास हुआ, इन्फ्लेशन, अगर आज की डेट में इस देश के हर आदमी के पास एक एक करोड़ रुपया हो जाए तो आलू बिकेगा छह लाख रुपए किलो, नहीं बिकेगा। तो पैसे का एक नियम है, अगर सौ लोग दुनिया में हैं तो सिर्फ पांच कैपिटलिस्ट होंगे, बस ये पैसे का नियम है, उसको बोलते हैं लॉ ऑफ इन्फ्लेशन। अगर सौ लोग दुनिया में हैं तो सिर्फ पांच कैपिटलिस्ट होंगे, नाइंटी फाइव प्रोलिटरेट्स, मजदूर, वर्कर। अब इनके पास पैसा है और इनके पास सपना है। लैम्बोर्गिनी जो है ऐड नहीं करती, कहती कि जो लोग लैम्बोर्गिनी खरीदते हैं वो टीवी देखते ही नहीं, ये उसका कहना है, ऐड ही नहीं करती वो। और इस सपना इनको गरीब करके रखा हुआ है, इसी सपने की वजह से परेशान है, सारा दिन सपना देखे काम हो ही नहीं रहा है। ये काम करते हैं, सपना नहीं देखते, ये तो डिफरेंट लॉबी है, उसका नियम अलग है। अब इनके पास सपना है, इनके पास पैसा, तो ये क्या करेंगे, इनको पैसा देंगे ब्याज पे, इंटरेस्ट। क्योंकि दुनिया में दो बिजनेस में अनलिमिटेड पैसा है, अनलिमिटेड। पहला लिकर का बिजनेस, अनलिमिटेड पैसा। दूसरा सोर्स जिसमें सबसे ज्यादा पैसा है वो है ब्याज। तो ये जो है पांच लोग, इनको पंचानवे लोगों को पैसा देते हैं ब्याज पे, बहुत बढ़िया source of income, home loan, car loan, education loan. इन 95% लोगों में से 90% को जी और एन में फर्क नहीं पता है, ग्रॉस और नेट, जीडीपी और एनडीपी, इसीलिए बेचारे फंस जाते हैं। इसलिए कैपिटलिज्म का जो सबसे बड़ा रोग है वो है डेब्ट ट्रैप। ये तो पैसा फंड करते थे, ले जाओ ले जाओ, मकान भी खरीद लो, ये भी खरीद लो, ये भी खरीद लो, ये नब्बे वापस ही नहीं कर पाते, बस वहीं पैदा हो जाता है डेब्ट ट्रैप। और वो डेब्ट ट्रैप इकोनॉमिक डिप्रेशन की सबसे बड़ी वजह बनता है। बात समझ में आई? आम आदमी छुट्टी का बड़ा इंतजार करता रहे। एक्चुअली उसके जीवन में जो बेसिक सिद्धांत है वही गलत है। जैसे वो कहता है कि भैया शांति खोज रहे हैं, है ही नहीं। इस दुनिया में बस उसी के पास शांति है जिसको लड़ना आता है, क्योंकि उससे कोई छेड़ेगा नहीं। और शांति का बस सब शांति ढूंढ रहे हैं। मैं जितने लोगों से मिला सब शांति शांति भैया शांति शांति चाहिए भैया। हमने कहा लड़ना सीख लो, शांति आ जाएगी, क्योंकि जब तुम लड़ना सीख लोगे तुमसे कोई भिड़ेगा ही नहीं। ऐसी चीज ढूंढ रहे हैं जो है ही नहीं। माँ बाप को देखना है, बुजुर्ग हैं, उल्टा सीधा बोलेंगे, बच्चों को देखना है, उल्टी सीधी हरकत करेंगे। शादी जब आप करते हो, आप जवान होते हो, गृहस्थ आश्रम, और आपको दो अपोजिट लोगों को हैंडल करना होता है। एक माँ बाप को जो बुजुर्ग हो चुके हैं, और बच्चे उल्टा सीधा काम करेंगे। अब सोचो बच्चा बुजुर्ग, फिर नौकरी, बाहर निकलो, वहां अलग पंगा, फिर सामाजिक तनाव, एक एक आदमी कितनी कितनी जगह पे लड़ रहा है, कितना साहस चाहिए उसके लिए, कितना धैर्य चाहिए। तो तुमने क्या किया, तुमने गलती कर दी, तुम भी उसी शांति की तलाश में हो। तुम अशांति से लड़ना सीखो, तुमको कोई राजा नहीं बनाएगा, कभी नहीं बनाएगा, कोई नहीं बनाएगा, तुम्हें बनना पड़ेगा। और एक ही रास्ता है, तपस्या, श्रम विद ध्यान, बस। एनसीईआरटी खत्म हो गई तो अब पूछो मास्टर जितना पूछना चाहते हो। तो तथ्य तो हो सकता है तुम ना बता पाओ, लेकिन कहानी पूरी आनी चाहिए। अगर तुमने एनसीईआरटी खत्म की और तुम्हें कुछ पता ही नहीं, कहानी भी नहीं पता, तो तुम समझ लो मेहनत कर रहे हो। और अगर मेहनत कर रहे हो तो 20 जन्म लगेगा prelims निकलने में, उसके बाद पता नहीं मेंस निकले कि ना निकले। मेहनत नहीं करना है, तपस्या करना है। अब तुम समझ गए होगे मैं क्या कह रहा हूं कि बताओ मराठा शक्ति बनकर क्यों उभरे 18वीं शताब्दी में, और तुम बता रहे हो खटाखट। तथ्य नहीं याद है लेकिन कहानी याद है। तो तुम लोग मेहनत अभी कर रहे हो, तपस्या शुरू कर दो, अभी होगा सिलेक्शन, वरना कोई रास्ता है नहीं। तुम बस दो साल, जैसा मैं कह रहा हूं, छह महीने तुम अपने आप को बदल लो, उसके बाद दस महीने तैयारी, सोलह महीने, और जाके ias पीसीएस जो भी तुम्हें देना हो चुपचाप परीक्षा दो तो तुम्हारा सिलेक्शन होगा। जिस सब्जेक्ट से तुम मेंस लिखने की कोशिश कर रहे हो उस सब्जेक्ट से एमए भी कर लो, तो एक ऑप्शन तुम्हारा सेफ रहेगा। फिर उससे यूजीसी जेआरएफ क्वालिफाई कर लो। यहाँ पीएचडी शुरू करोगे पैंतीस चालीस हजार रुपए मिलना शुरू हो जाएगा स्टाइपेंड। और अगर उसकी तुम्हें जरूरत नहीं होगी तो सब अपने कोच गाइड को दे देना, वो तुम्हारी थियरी बना देगा, जमा कर देगा। तुम्हारा यार किसी डिग्री कॉलेज यूनिवर्सिटी में तुम ज्वाइनिंग की स्थिति में आ जाओगे, तो सब कुछ तुम्हारी पढ़ाई के हिसाब से ही चलता रहेगा। मतलब इसी क्षेत्र में तुम आगे बढ़ते चले जाओगे। और अगर तुम्हें लगता है कि नहीं यार हम तो बाद में इंडस्ट्री खोलेंगे, ठीक है एकदम खोलो, हम लॉयर बनेंगे, जाओ दो साल बाद अपना काम शुरू कर दो, अटेम्प्ट देते रहो। इकोनॉमी में चार पांच चैप्टर पे जबरदस्त कमांड बना लो, एक तो नेशनल इनकम पे बना लो, बहुत इंपॉर्टेंट, इंफ्रास्ट्रक्चर पे बना लो, ये सब चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। बजट समझ लो, नेशनल इनकम चैप्टर अगर तुम्हारे जहन में बस गया तो तुम भारत का फ्यूचर देखना शुरू कर दोगे, तुम्हें दिखाई पड़ने लगा कि क्या होने जा रहा है। क्योंकि मॉडर्न इकोनॉमी की जान है banking sector. What is capitalism? Rotation of wealth. Who rotates? Banks. अब तुमने करंट अकाउंट खोल लिया पांच लाख रुपए महीने का, पांच लाख फिक्स कि मतलब पांच लाख बैलेंस रहेगा, तो उन्होंने तुम्हें एक डेबिट कार्ड दे दिया प्लैटिनम। अब उसमें तुमको दस एयर टिकट डोमेस्टिक फ्री मिलेंगे, एयरपोर्ट लाउंजेस फ्री, क्योंकि पांच लाख का बारह महीने के हिसाब से अगर लगाओ तो हो गया साठ लाख। तुम्हारा वो साठ लाख रुपए मार्केट में रोटेट करेंगे और तुम्हारे साठ लाख रुपए से छह करोड़ रुपया कमाएंगे। उस छह करोड़ में से तुमको पांच लाख रुपए गिफ्ट दे देंगे। अब चूंकि तुमको कला रोटेशन की पता नहीं है तो तुम्हें किसी और को देना ही पड़ेगा। रोटेशन एक कला है, मनी का रोटेशन। पढ़ाई समझ में आने लगी होगी तुमको कितना मजा आया होगा, पढ़े तो थे नहीं कभी, और जब समझ में आने लगी तो इतना मजा आने लगा। मैं जानता हूं कि जिस दिन तुम्हें इस तरह समझ में आने लगेगा ना, तुमको भी मजा आने लगेगा। किसी को कहने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी पढ़ लो बैठ के। अभी जो तुम तनाव ले रहे हो पढ़ने का वो खत्म हो जाएगा। अभी जो तुम्हें खुद से लड़ना पड़ रहा है कि किसी तरह छह घंटा पढ़ लूं, वो खत्म हो जाएगा। क्योंकि जहां मजा आया वहां टाइम खत्म हो जाता। सबसे बड़ी बात यह है, सबसे प्यारी बात यह है, इकोनॉमी तो बसा लो अपने दिल में। सबसे पहले जो कमांड पैदा करो इकोनॉमी पे। इकोनॉमी अगर तुम्हें समझ में आने लगी तो तुम ias बनोगे, नेता बनोगे, मंत्री, क्योंकि तुम विजनरी हो जाओगे ना। इकोनॉमी के बिना राज्य नहीं हो सकता, तो पहले इकोनॉमी समझ लो। ज्योग्राफी के बिना इकोनॉमी नहीं हो सकती, उसके बाद ज्योग्राफी समझ लो। इकोनॉमी ज्योग्राफी पॉलिटी के बिना चल नहीं सकता, तो अर्थव्यवस्था और राज्य को चलाएगा कौन? पॉलिटी। तो उसके बाद पॉलिटी समझ लो। इकोनॉमी ज्योग्राफी और पॉलिटी के किस्से कौन सुनाएगा? हिस्ट्री। ये चार सब्जेक्ट तैयार कर लो और फिर चारों की जो करंट घटनाएं हैं उनके लिए न्यूज़पेपर, उसको जोड़ लो। जब भी चुनौती पैदा होगी तो एक व्यक्तित्व का जन्म होगा। ये बात गीता कहती है, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत। क्योंकि ये दुनिया वीरों से खाली थोड़ी, कोई कंदराओं में बैठा तपस्या कर रहे हैं लोग। हमसे कहा गया तपस्या, तपस्या भैया मतलब घर छोड़ देना। कौन जाहिल बोला ये? तपस्या है आत्म परिवर्तन। तो हम सब अपने जीवन में शुरू कर दो आज से, तभी कुछ होगा, वरना ये सपना जो पाले हो राजा बनने का, इसको छोड़ दो। आज दो डिसीजन में से एक ले लो, या तो तपस्या शुरू कर दो और या राजा बनने का सपना छोड़ दो। अपने आप को क्यों बेवकूफ बना रहे हो यार? कुछ और काम वाम सीख लो। हाँ, एक साल पढ़ लो जिससे कि थोड़ा विचारधारा और विकसित हो जाए, लेकिन आज दो में से एक डिसीजन ले लो और तपस्या को अपने जीवन का हिस्सा बना लो। जैसे मन भागे, बता दिया मैंने, तुम्हारी सबसे बड़ी क्या कहते हो, ओवर थिंकिंग कैसे रोके? धूप में खड़े हो जाओ, खत्म ओवर थिंकिंग। वो भी मई की दोपहरिया में, मई किताब ले लो, तो वो लक्ष्मीकांत वाली, खड़े। अब ये मत कहना ओवर थिंकिंग कैसे रोके। जैसे ही तुम्हारे साथ बदतमीजी करे तुम भी पलट कर करो। जब पढ़ने बैठे हैं तो पढ़ने दो, अब क्यों उल्टी सीधी राय दे रहे हो, क्यों उठा रहे हो पढ़ने से? और उससे भी अच्छा तरीका, जब तक पढ़ो कुछ पेट में डालो मत, जब तक पढ़ो ये खाली रहेगा, बस ये भरते चले जाना। दो तीन घंटे जब इसको भर लिए तब धीरे से खाना खा के नैप ले लेना, आराम कर लेना। यही तपस्या है तुम्हारी, ये वाली मॉडल तपस्या है, पर है ये तुम्हें चेंज करेगी अपने आप से। तो जब भी चुनौती पैदा होगी तो एक व्यक्तित्व भी पैदा होगा और उस व्यक्तित्व के पास उस चुनौती का समाधान होगा। वो जैसे ही समाधान देगा वो महान बन जाएगा। पर एक साल के लिए सब तरफ ताला लगा दो। जैसे होता ना व्रत लेना कि एक साल तक ये काम करना है, बस इसके सिवा कुछ नहीं करना। तो वो एक साल का तुम व्रत उठा लो कि एक साल तपस्या करनी जमकर, बाकी करना सब कुछ है। क्योंकि अगर तुमने अभी अपने आप को डिस्ट्रैक्ट किया तब तुम मारे जाओगे। ये अवसर है तुम्हारे पास, शानदार अवसर है तुम्हारे पास, बहुत शानदार। जहां फंसो हमको बताओ।